कांग्रेस नेता राहुल गांधी की ओर से 2019 में Modi surname को लेकर की गई टिप्पणी के मामले में बीते 23 मार्च को सूरत की अदालत ने फैसला सुना दिया। कोर्ट ने राहुल गांधी को दोषी करार दिया है। धारा 504 के तहत राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई गई। हालाँकि तुरंत ही राहुल गांधी को bail भी मिल गई। क्या है पूरा मामला और इसके पीछे के कानूनी पहलू कौन कौन से हैं, जानेंगे इन्हीं सवालों के जवाब अपने आज के इस कार्यक्रम में। दरअसल 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान कर्नाटक के कोलार में एक रैली के दौरान राहुल गांधी ने कहा था कि सभी चोर मोदी ही क्यों होते हैं। बस इसी को लेकर भाजपा विधायक और गुजरात के पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने राहुल गांधी के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया। विधायक का आरोप था कि राहुल ने अपनी इस टिप्पणी से पूरे मोदी समुदाय की मानहानि की है। राहुल के खिलाफ आईपीसी की धारा चार सौ निन्यानवे और 500 जो कि मानहानि से जुड़ा हुआ है, इसके तहत मामला दर्ज किया गया था। इसी मामले की सुनवाई करते हुए कोर्ट ने ये दो साल की सजा सुनाई है। हालाँकि कोर्ट ने फैसले के क्रियान्वयन के लिए 30 दिन की मोहलत दे दी है। इसके साथ ही राहुल गांधी को कोर्ट से जमानत भी मिल गई है। अगले 30 दिन के अंदर राहुल के पास सूरत कोर्ट के फैसले को जिला अदालत में चुनौती देने का वक्त होगा। अगर फैसला राहुल के पक्ष में नहीं आया तो वे आगे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। यह ध्यान दीजिएगा कि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ क्लास तीन के मुताबिक अगर किसी नेता को दो साल या इससे ज्यादा की सजा सुनाई जाती है तो उसे सजा होने के दिन से उसकी अवधि पूरी होने के बाद अगले छह वर्षों तक चुनाव लड़ने पर रोक का प्रावधान है। अगर कोई विधायक या सांसद है तो सजा होने पर वो अयोग्य भी ठहरा दिया जाता है, यानी उसकी विधायकी या सांसदी जा सकती है। तो सवाल उठता है कि क्या राहुल गांधी की सांसदी अब चली जाएगी? तो इसके जवाब में तमाम संविधान विशेषज्ञ बताते हैं कि राहुल गांधी को दो साल की सजा जरूर हुई है, लेकिन सजा अभी निलंबित है। ऐसे में उनकी सांसदी पर बहरहाल अभी कोई खतरा नहीं होना चाहिए। हाँ, ऊपर की अदालतों में राहुल द्वारा मौजूदा फैसले को चुनौती दिए जाने पर अगर वहां भी यही फैसला बरकरार रहता है तो प्रॉब्लम हो सकती है और राहुल की संसद सदस्यता जा सकती है। यहाँ आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने 2013 में लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन को लेकर एक ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए धारा आठ क्लास चार को असंवैधानिक घोषित कर दिया था। इस प्रावधान के मुताबिक आपराधिक मामले में जहां विधायकों अथवा सांसदों को दो साल या उससे ज्यादा की सजा मिली हो, उस निर्वाचित प्रतिनिधि को उस परिस्थिति में अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता था अगर उसकी ओर से ऊपरी न्यायालय में अपील दायर कर दी गई हो। इसका मतलब यह हुआ कि धारा आठ क्लास चार के तहत दोषी सांसद अथवा विधायक को अदालत के निर्णय के खिलाफ अपील लंबित होने के दौरान पद पर बने रहने की छूट प्राप्त थी। बहरहाल अब किसी भी कोर्ट में दोषी ठहराए जाते ही निर्वाचित प्रतिनिधि की विधायकी अथवा सांसदी चली जाती है। इस एपिसोड में इतना ही। आपके इस मुद्दे पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। हम फिर मिलेंगे एक नए कार्यक्रम के साथ। तब तक के लिए आप जमकर पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। नमस्कार।